हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का CHS शिक्षा के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है डॉक्टर प्रतीक सिंह और पिछले कई सालों से लगातार हम एजुकेशन के फील्ड में अलग-अलग एग्जाम्स के लिए बच्चों को गाइड करते आ रहे हैं, चाहे बेसिक शिक्षा जिसपे हम सीयूईटी के लिए प्रिपरेशन कराते हैं या CHS शिक्षा जिसमें हम CHS एग्जाम के लिए। मैं खुद CHS स्कूल से पढ़ा हुआ हूँ, CHS एलुमनाई हूँ, नीट का एग्जाम मैंने क्रैक किया और नीट के लिए मैं बच्चों को गाइड करता हूँ, सीयूईटी के लिए मैं बच्चों को बायोलॉजी पढ़ाता हूँ और CHS के लिए भी मैं बच्चों को कोशिश करता हूँ कि इंग्लिश में थोड़ी सी हेल्प कर सकूँ और बायो जैसे सब्जेक्ट्स में बच्चों को थोड़ा सा मैं गाइड कर सकूँ। इस वीडियो में बेटा मैं आपसे बात करूंगा कि अगर आप क्लास नाइन्थ की प्रिपरेशन कर रहे हो CHS स्कूल एंट्रेंस टेस्ट की, CHS school entrance test class ninth की प्रिपरेशन कर रहे हो तो क्या-क्या प्रिपरेशन, किस तरह से आपको प्रिपरेशन करनी है और क्या बेटा आपकी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, क्या हर एक सब्जेक्ट के लिए पर्टिकुलर आपको किस तरह से पढ़ाई करनी है, डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे। आपके कई सारे डाउट्स आते हैं जब मैं लाइव क्लासेस देता हूं कि सर कितनी सीट्स हैं, सर इस सब्जेक्ट का syllabus क्या है, या फिर आप बात करते हैं कि सर कितने बच्चे फॉर्म भरते हैं, फॉर्म कब आएगा। तो हर एक चीज के लिए बेटा मैं सेपरेट आपको रोज एक वीडियो देने की कोशिश करूंगा आने वाले दिनों में। फॉर्म के बारे में अभी के लिए बेटा मैं आपको यह जानकारी देना चाहता हूं कि अभी तक फॉर्म की कोई भी डेट ऑफिशियल अनाउंस नहीं हुई है, अभी तक कोई भी डेट नहीं है फॉर्म के रिगार्डिंग कि फॉर्म कब तक आएगा। ये एक जानकारी जो मैं आपको देना चाहता हूं कि CHS का फॉर्म हर साल बेटा करीब करीब वसंत पंचमी के दिन, ज्यादातर बसंत पंचमी के दिन ही आता है या उसके बाद आ सकता है। तो आप मान के चलो एक अगर अंदाजा एक लगाना हो तो 15 से 20 फरवरी के बीच में आपका CHS का फॉर्म आएगा। फॉर्म भरने के लिए आपको एक महीने का समय मिलता है या एक महीने से भी ज्यादा का समय मिलता है। तो फॉर्म जैसे ही आएगा हम आपको तुरंत बताएंगे। आप चैनल के साथ जुड़ जाए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फॉर्म कैसे भरना है वो आपको भर के भी दिखाएंगे, ठीक है, ताकि आप फॉर्म में कोई गलती ना करो। एडमिट कार्ड कैसे प्रिंट करना है, फॉर्म भरने के एक महीने बाद, फॉर्म की जिस दिन डेट क्लोज होगी उसके भी एक महीने बाद, डेढ़ महीने बाद आपका एग्जाम होगा। एग्जाम जो होता है बेटा, एक्सपेक्टेड डेट अगर बात करें एग्जाम की, एक्सपेक्टेड डेट अगर हम बात करें तो आप मान के चलो कि अप्रैल में या तो लास्ट वीक में होगा, अप्रैल के लास्ट वीक में या मई के फर्स्ट वीक में, ठीक है, इसी के अराउंड आपका एग्जाम होगा। आप लगातार इस चैनल पर अगर जुड़े हुए हो तो आप मुझे देख रहे हो कि मैं रोज एक लाइव क्लास लेने की कोशिश करता हूं। हफ्ते में 3 से 4 लाइव क्लासेस लेता हूं जिसमें मैं इंग्लिश बच्चों को अभी इस टाइम पे पढ़ा रहा हूं और गाइड कर रहा हूं। आने वाले टाइम में हम लाइव क्लासेस को और बढ़ाएंगे। फॉर्म निकल जाता है क्योंकि अभी क्लास इलेवेंथ के बच्चे बोर्ड के एग्जाम में बिजी हैं, क्लास टेंथ वाले बच्चे जो इलेवेंथ की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो बोर्ड एग्जाम में बिजी हैं, तो उसके एक बार उनका बोर्ड का एग्जाम हो जाए तो फिर हम पूरी तरीके से आपको यहाँ पे गाइड करेंगे कि किस तरह से आपको CHS की प्रिपरेशन करनी है। ये वीडियो नाइन्थ वाले बच्चों के लिए है। तो नाइन्थ में बेटा सबसे पहले एग्जाम के बारे में अगर बात कर लें, एग्जाम का pattern ज्यादातर बच्चों को पता है, मैं जल्दी से बता देता हूं कि टोटल आपको बेटा 100 क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम में। अब ये 100 क्वेश्चंस बेटा कितने नंबर के होंगे? 300 मार्क्स के होंगे।
CHS का एग्जाम अगर हम बात करें तो जो पिछली बार हुआ है 2023 में, ठीक है, लास्ट ईयर हुआ है। इसके पहले ये एग्जाम सिर्फ और सिर्फ 2019 में, 2018 में, 2017 में, मतलब इसके पहले होता था 19 से लेकर 23 के बीच में, मतलब 2020 में, 21 में और 22 में 3 साल ये एग्जाम नहीं हुआ था कोविड की वजह से, और उस समय पे लॉटरी सिस्टम पे एडमिशन होता था। यहीं पे बेटा मैं एक और जानकारी देना चाहूंगा कि CHS सिर्फ नाइन्थ क्लास के लिए और इलेवेंथ क्लास के लिए, इलेवेंथ क्लास के लिए क्या करेगा, एंट्रेंस एग्जाम लेगा, एंट्रेंस एग्जाम लेगा, ठीक है। कई बच्चे पूछते हैं कि सर क्लास सिक्स की प्रिपरेशन कैसे करें, तो बेटा क्लास सिक्स में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो CHS में, तो इसके लिए क्या होगा, आपको फॉर्म भरना होगा, फॉर्म भरना होगा और फिर लॉटरी सिस्टम से, लॉटरी सिस्टम से आपका एडमिशन होगा। तो कुछ, कुछ यूट्यूब चैनल्स हैं, कुछ फर्जी यूट्यूबर्स हैं जो सिक्स क्लास के बच्चों को भी बोल रहे हैं कि आप पेड कोर्स लो, मतलब आप हमसे बैच ज्वाइन करो, 2000-3000 रुपए फीस दो और सिक्स क्लास की प्रिपरेशन करो। जबकि बेटा यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम होगा ही नहीं, सिक्स क्लास का एंट्रेंस एग्जाम नहीं होगा ना, पिछले साल हुआ है, ठीक है, 2023 में भी नहीं हुआ और आने वाले समय में सिक्स क्लास का एंट्रेंस एग्जाम होगा भी नहीं, क्योंकि जिस तरह से गवर्नमेंट की गाइडलाइंस आ रही हैं, अगर पेरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि कहीं पे भी आप सिक्स क्लास के अपने बच्चे को, मतलब जो बच्चा अभी पांच में पढ़ रहा होगा, फिफ्थ का एग्जाम दे रहा होगा, इस बच्चे को कहीं पे भी किसी भी जगह पे ज्वाइन करवाने की जरूरत नहीं है, कोई भी पेड कोर्स लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कोई एंट्रेंस एग्जाम नहीं होगा। तो ये मैं जानकारी देना चाहता हूं कि सिक्स क्लास के बच्चे किसी भी कोचिंग में एनरोल ना हो। बात करते हैं बेटा, 100 क्वेश्चन आएंगे जो टोटल कितने मार्क्स के होंगे बेटा, 300 मार्क्स के होंगे, ठीक है, 300 मार्क्स के होंगे, मतलब एक क्वेश्चन 3 मार्क्स का होगा। यहां पे कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होती है, नो निगेटिव मार्किंग, मतलब कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। तो आपसे मैं बोलूंगा कि बेटा 100 क्वेश्चन है तो 100 में 100 क्वेश्चन करके आओ, ठीक है। एग्जाम बेटा कैसा होता है, एग्जाम ऑफलाइन होता है। एग्जाम कैसा होता है बेटा, ऑफलाइन होता है, ऑफलाइन मोड में होता है, ठीक है। ऑफलाइन होता है मतलब पेन पेपर होता है, पेन पेपर होता है, ठीक है। इसमें आपको ओएमआर शीट मिलती है। ओएमआर शीट कैसी होती है, कैसी दिखती है, ओएमआर शीट कैसे भरना है, ठीक है, ये सब के बारे में भी पिछले साल भी मैंने कई वीडियोस बनाए हैं, ठीक है, इस साल भी मैं आपको वीडियो बनाऊंगा। Last year CHS class 9th और CHS class 11th के लिए जब फॉर्म आया था, सबसे पहले यूट्यूब पे मैंने वीडियो बनाई थी। क्लास नाइन्थ की प्रिपरेशन के लिए मैंने जो वीडियो बनाया था उस पर करीब करीब चालीस हजार व्यूज हैं। मैं हमारे एक दूसरे चैनल पे, बेसिक शिक्षा चैनल पे हमने उस वीडियो को अपलोड किया था। उस वीडियो का मैं आपको लिंक दे दूंगा यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में, आई बटन क्लिक करके, आई बटन ऊपर आप क्लिक करोगे तो यहाँ चाहे इधर जिधर भी आप आई बटन पर क्लिक करोगे तो आपको वो वीडियो मिल जाएगा। उस पर आप देखना पैंतीस से चालीस हजार व्यूज हैं उस वीडियो पे, और बच्चों ने उस पर काफ़ी कमेंट किया है, कई पेरेंट्स ने कमेंट किया है कि वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल था, क्योंकि उसमें मैंने बहुत प्रैक्टिकल बातें करी थी और वही बातें मैं आपको इस साल भी बताने वाला हूँ।
सीधे चलते बेटा वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मैं आपको बताता हूं कि 100 क्वेश्चन है 300 मार्क्स के। अब सब्जेक्ट्स बेटा आप सब जानते हो, मैथमेटिक्स है या मैथ्स है, साइंस है, इंग्लिश है, हिंदी है, हिंदी है, सोशल साइंस है या इसी को जीके बोल देते हैं, ठीक है, सोशल साइंस या जीके। और इसी के साथ साथ बेटा 2-3 क्वेश्चन आते हैं करंट अफेयर्स के। करंट अफेयर्स के 1 से 2 क्वेश्चन, 3 क्वेश्चन आते हैं। मैथ से 20 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, साइंस से भी बेटा 20 क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश से भी 20 क्वेश्चन आएंगे, हिंदी से भी 20 क्वेश्चन आएंगे, और साइंस, सोशल साइंस, जीके या करंट अफेयर्स, ठीक है, करंट अफेयर्स में इसमें आते हैं 2 से 3 क्वेश्चन, ठीक है, और टोटल ये आएंगे बेटा यहाँ पे भी 20 क्वेश्चन, ठीक है। हम बेटा लगातार फ्री में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवा रहे हैं, जो CHS के एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं वो सारे क्वेश्चंस हम आपको यूट्यूब पे लगातार करवा रहे हैं, तो उन वीडियोस को भी आप जाके देख सकते हो। हम पीवाईक्यू को आपको रोज लाइव क्लासेस के माध्यम से 2 से 3 लाइव क्लास की मदद से हम आपको पीवाईक्यू के क्वेश्चंस को भी सॉल्व करवा रहे हैं। अब बात करते हैं बेटा हर सब्जेक्ट में आपको किस तरह से तैयारी करनी है। तैयारी करने का बेटा बहुत सिंपल सा तरीका है। सबसे पहले आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखना है कि ये क्वेश्चन किस तरह से आ रहे हैं, एग्जाम का pattern क्या है और क्या चीज आपको पढ़नी है और क्या चीज आपको छोड़नी है, क्या चीज आपको नहीं पढ़नी है, ये भी जानना जरूरी है। जैसे बेटा अगर मैं सोशल साइंस या जीके की बात करूं तो यहां पे बेटा सारी चीजें इंडिया से रिलेटेड ही आती हैं। किससे रिलेटेड आती हैं बेटा? सारी चीजें यहाँ पे बेटा इंडिया से रिलेटेड ही आती हैं। तो आपको वर्ल्ड हिस्ट्री, वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ इंडिया की हिस्ट्री पढ़नी है। इसमें आपको एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवियल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री तीनों पढ़नी है। मॉडर्न हिस्ट्री से बेटा सवाल ज्यादा आते हैं, ठीक है। ज्योग्राफी में भी इंडियन ज्योग्राफी से सवाल ज्यादा आते हैं, ठीक है। और उस ज्योग्राफी में भी बेटा अगर आप देखोगे तो नॉर्थ इंडिया की ज्योग्राफी से ज्यादा क्वेश्चन आपको मिलेंगे साउथ इंडिया की ज्योग्राफी के कंपैरिजन में, ठीक है। जीके क्या या सोशल साइंस का ये रहा। करंट अफेयर्स में जो भी चीजें बहुत मेजर है, मतलब जो बहुत एकदम बड़ी से बड़ी चीज होंगी, ठीक है, सिर्फ वही चीज आपसे पूछी जाएंगी किसमें, करंट अफेयर्स में, ठीक है। जैसे कि आ, कुछ सवाल होते हैं करंट अफेयर्स के बेटा कि डिफेंस मिनिस्टर का नाम पूछ लिया, ठीक है। अभी जैसे बजट पास हुआ है तो आपसे फाइनेंस मिनिस्टर का नाम पूछ सकता है। मतलब जो एकदम लेटेस्ट करंट अफेयर होगा और ऐसी चीज होंगी बेटा जो अगर थोड़ा सा भी अगर आप ध्यान दोगे न्यूज में, आसपास की चीजों में, तो आपको उसका आइडिया लग जाएगा। नहीं भी लगता है तो आप लाइव क्लास कर रहे हो, ठीक है। लाइव क्लास में जीके नीतीश सर पढ़ाते हैं, वो जो भी लेटेस्ट करंट अफेयर्स होता है जीके के साथ साथ वो करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस को भी वहां पे आपको प्रैक्टिस करवाते हैं और हम आपको करवाते रहेंगे प्रिपरेशन।
मैथ्स की बात कर ले बेटा, 20 क्वेश्चन होता है। मैथ्स थोड़ा सा टफ आता है, मैथ्स का लेवल थोड़ा सा ज्यादा होता है। यहाँ पे बेटा आपको ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस पे ध्यान देना है। अब क्योंकि आप क्लास नाइन्थ का एंट्रेंस दे रहे हो, क्लास नाइन्थ का एंट्रेंस दे रहे हो बेटा, तो ध्यान से सुनना मेरी बात। क्लास नाइन्थ के एंट्रेंस को अगर आप दे रहे हो बेटा, तो यहाँ पे मैथ्स में आपको सेवेंथ क्लास की मैथ्स और एट्थ क्लास की मैथ्स दोनों जगह से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। सेवेंथ क्लास और एट्थ क्लास दोनों क्लास की मैथ्स से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो दोनों क्लास की मैथ्स में जितने चैप्टर्स हैं, इन चैप्टर्स को आपको ढंग से पढ़ना है और क्वेश्चंस को ज्यादा से ज्यादा सॉल्व करना है। दूसरी बात बेटा, साइंस की बात कर ले तो साइंस में भी क्वेश्चंस बेसिक लेवल के होते हैं, टफ नहीं होते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हो तो आपने देखा है, मैंने भी साइंस के कुछ क्लासेस ली हैं तो उसमें भी आपने देखा आशुतोष सर ने साइंस की क्लासेस ली हैं। मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यू हम करवा रहे हैं, तो साइंस में बेटा एनसीईआरटी को पढ़ना है। किसको पढ़ना है? एनसीईआरटी किताब को पढ़ना है, सेवेंथ क्लास की और एट्थ क्लास की, ठीक है। और क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं, क्वेश्चंस जो हम प्रैक्टिस करवा रहे हैं, ठीक है। इधर उधर से प्रैक्टिस नहीं करना है, नहीं तो बेटा हो सकता है कि आप क्वेश्चन के लेवल को ना समझ पाओ, हो सकता है आप गलत तरह के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करो। CHS एग्जाम में ऐसा होता है बेटा कि जो बुक्स मार्केट में अवेलेबल है, कई बुक्स में काफी आंसर्स गलत दिए रहते हैं, ठीक है। तो और CHS की जो ऑफिशियल आंसर की आती है, कभी-कभी उसमें भी आंसर गलत दिए रहते हैं, ठीक है। 100 में से ऐसा होता है कि कई बार 100 में से 2 से 3 सवाल के आंसर गलत रहते हैं। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो हम सॉल्व करवा रहे हैं बेटा, इसीलिए सॉल्व करवा रहे हैं ताकि आपको जो आंसर्स मिले वो सही मिले। इंग्लिश की अगर बात कर लें तो इंग्लिश बेटा, ठीक है, इसमें आपका इंग्लिश ग्रामर आता है, ठीक है। इंग्लिश ग्रामर में हर एक चीज, चाहे पार्ट्स ऑफ स्पीच हो, noun, pronoun, verb, adjective, proverb, ठीक है। इसके अलावा टेंस पूरा आता है, ठीक है, एक्टिव पैसिव आता है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट आता है, फिगर ऑफ स्पीच आता है, पंचुएशन का कैसे इस्तेमाल करना है, पंचुएशन मार्क्स के बारे में आता है, ठीक है, सेंटेंस के बारे में आता है, और antonyms, synonyms, one word substitutions, fill in the blanks, मतलब इंग्लिश में हर तरह के क्वेश्चंस आते हैं। कुछ क्वेश्चंस टफ भी होते हैं, कुछ क्वेश्चंस इजी भी होते हैं। और इसमें बेटा इंग्लिश में ज्यादातर आपको फोकस करना है किस पे? वोकैबुलरी पे। किस पे? वोकैबुलरी पे। वोकैबुलरी मतलब बेटा आपका वही, ठीक है, जितने भी शब्द विचार हैं, मतलब कि एंटोनिम है, सिनोनिम है, ठीक है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस है, इन सब पे आपको ज्यादा फोकस करना है इंग्लिश के लिए। हिंदी की अगर मैं बात करूं बेटा तो हिंदी में, हिंदी में बेटा आपका मेजर पोर्शन यहाँ पे भी ग्रामर का ही होता है। हिंदी में भी जैसा इंग्लिश में है वैसा सेम हिंदी में भी है, ठीक है। लेकिन हिंदी में एक और चीज जो बेटा इसमें ऐड हो जाती है, मुख्य कवि और उनकी रचनाएं या मुख्य लेखक और उनकी रचनाएं। जैसे बेटा सिंपल क्वेश्चन आपसे पूछता है कभी-कभी कि शकुंतला जो है वो किसकी संरचना है, शकुं-, शकुंतला नाम का शकुन शकुंतला नाम का जो ग्रंथ है वो किसने लिखा है, जो पुस्तक है वो किसने लिखी है, तो आप बताओगे कालिदास ने लिखी है, ठीक है। आ, पूछ लेता है कि साहित्य का नोबेल पुरस्कार भारत में प्रथम किसको मिला था, तो रविंद्रनाथ टैगोर को मिला था, ठीक है। वंदे मातरम किसने लिखा है, ठीक है, जनगण मन के रचयिता कौन है, ठीक है। तो इस तरह से सवाल आते हैं। और कुछ सवाल जैसे मैं आपको बताऊं कि गोदान के रचयिता कौन है, ठीक है, तो इस तरह के सवाल, ठीक है। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, ठीक है, इस कविता के रचयिता कौन है। तो इस तरह से हिंदी में और सवाल आते हैं। जो आप हिंदी पढ़ रहे हो श्वेता मैम से, उसमें सारी चीजों को कवर किया जा रहा है और आने वाले टाइम में और भी कवर किया जाएगा, ठीक है। syllabus वाइज बेटा कि हर सब्जेक्ट का क्या syllabus है, अगर आप वीडियो में कमेंट करोगे कि सर मुझे सब्जेक्ट वाइज अलग अलग syllabus चाहिए, वैसे तो हिंदी और इंग्लिश में बेटा ग्रामर का पूरा पोर्शन आपको आना चाहिए, ठीक है, ग्रामर का पूरा पोर्शन और जितने भी आपके शब्द विचार या वोकैबुलरी है वो आपको पढ़ना है। जिस तरह से आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देख रहे हो, जो लेवल है वही लेवल मेंटेन रहेगा आने वाले साल में भी। सोशल साइंस या जीके की बात कर ले तो मैंने ऑलरेडी बता दिया बेटा कि इंडिया से रिलेटेड आपको सारी चीजें पढ़नी है, इंडिया की हिस्ट्री पढ़नी है और इंडिया की ज्योग्राफी पढ़नी है। सिविक्स और पॉलिटिक्स एक बहुत बेसिक क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, कि लोकसभा में कितनी सीट्स हैं, ठीक है, या ये पूछ लिया जाता है बेटा कि सबसे सर्वोच्च सबसे सबसे सर्वोच्च न्यायालय भारत में कौन सा है, मतलब जो हाईएस्ट बेटा जुडिशियल इंस्टीट्यूट है इंडिया में वो क्या है, तो आप बताओगे सुप्रीम कोर्ट है, ठीक है। तो इस तरह से सवाल आते हैं आपके सिविक्स में और पॉलिटिक्स में, इस तरह के सवाल आते हैं। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में, भारतीय संविधान के बारे में कुछ सवाल आते हैं, ठीक है। आ, कुछ बेसिक सवाल ही आते हैं बेटा कि पहले तो यही पूछा जाएगा आपसे कि आ, भारत के संविधान के सबसे मुख्य रचयिता चेयरमैन उसके लिए कौन थे, ठीक है, संविधान समिति के कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के जो प्रेसिडेंट थे वो कौन थे, तो आप उसमें बताओगे कि बी आर अंबेडकर जी थे। तो इस तरह के सवाल भी आपको देखने को मिलेंगे जीके में, सोशल साइंस में और करंट अफेयर्स में लेटेस्ट सवाल आते हैं। तो ये बात रही बेटा पूरी की पूरी syllabus की। यहां मैंने आपको पूरा का पूरा syllabus बता दिया, ठीक है। अब बात कर लेते हैं बेटा कि किस तरह से आप प्रिपरेशन करोगे, स्ट्रैटेजी क्या होगी। अब ध्यान से सुनना, इसी के लिए बेटा अभी तक रुके हुए हो तो वीडियो को एंड तक देखने का मतलब ये होता है कि जो सबसे सटीक चीज है वो सबसे लास्ट में मिलेगी। तो यहाँ पे बेटा आपको मैं स्ट्रैटेजी बताऊंगा, ठीक है, कि किस तरह से प्रिपरेशन करना है। प्रिपरेशन को बेटा आप तीन भाग में बांट सकते हो। पीवाईक्यू को लगाना, पहले थ्योरी पढ़ना, ठीक है, पहले आप थ्योरी पढ़ो, एनसीईआरटी से आप थ्योरी पढ़ो, फिर आप क्या करोगे बेटा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओगे। अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मान लो आपने लगाया, ठीक है, कई चीज है ऐसा, ठीक है, कई चीज है जिनका आपको आंसर नहीं पता होगा। ऐसे में बेटा आप उस आंसर को जानने की कोशिश करो, सही आंसर क्या है, और उसको बेटा अपनी कॉपी में, ठीक है, एक आप अच्छी सी कॉपी बनाओ, उस कॉपी में उस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को लिखो, याद करो, ठीक है, पीवाईक्यू। फिर आपको क्या करना है, आपको क्वेश्चंस क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं सब्जेक्ट वाइज, टॉपिक वाइज, ठीक है। या आप एक साथ सारे के सारे क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस करो अगर आपको कहीं पे मिल जाते हैं अच्छे क्वेश्चंस, ठीक है। क्वेश्चंस हम बेटा आपको खूब प्रैक्टिस करवाएंगे, हर दिन दो से तीन लाइव क्लास, हर दिन तीन लाइव क्लास वन शॉट में भी पढ़ाएंगे। तो चैनल के साथ अगर आप जुड़े रहोगे तो प्रिपरेशन आपकी कंप्लीट यहीं पे हो जाएगी। और बेहतर प्रिपरेशन करना है और ढंग से प्रिपरेशन करना है, चाहते हो कि सर मुझे और क्वेश्चन लगाने हैं, मुझे 500 क्वेश्चन और चाहिए, मुझे सोशल साइंस पे साइंस में 100 क्वेश्चन और चाहिए, ठीक है, मुझे मैथ्स में बेटा आ, मुझे, सर मुझे मैथ्स में 150 क्वेश्चन हर चैप्टर में चाहिए या 500 क्वेश्चन मुझे मैथ्स में और लगाने हैं, तो उसके लिए अभिमन्यु बैच ज्वाइन कर सकते हो। जो नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है उस पर आप कॉल कर सकते हो और कॉल करके बैच ज्वाइन करके प्रिपरेशन अपनी अभी से स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये रही बात बेटा क्वेश्चन प्रैक्टिस की। अब इसके बाद बेटा आ जाता है चौथा स्टेप, आपको करना है रिवीजन। क्या करना है बेटा? रिवीजन। जितना कुछ हमने पढ़ा है हमको वो आना चाहिए। अगर मैंने कोई चीज क्लास में पढ़ी है और क्लास में पढ़ने के बाद वो चीज अगर एग्जाम में पूछे गई है तो मेरा सवाल सही होना चाहिए। ये तभी होगा बेटा जब मैं रिवीजन करूंगा बार बार। जब मैं बार बार रिवीजन करूंगा तभी मेरी चीज जो है मैंने जो क्लास में पढ़ी है अपनी कॉपी में लिखी है और एग्जाम में आएगी तो मुझे वो याद रहेगा अगर मेरा रिवीजन बहुत अच्छा है। किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, चाहे बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, CHS की, JNV की, स्कूल लेवल पे, या स्कूल के बाद आप आगे तैयारी करोगे आईआईटी जेई की, नीट की, सीए की, बीएचयू एंट्रेंस की, सीयूईटी की, ठीक है, आईएएस की, पीसीएस की, यूपीएससी की, किसी भी एग्जाम की आप तैयारी करोगे। कई एग्जाम मैंने अपनी लाइफ में दिए हैं, अलग अलग लेवल पे दिए। स्कूल एंट्रेंस में मैंने CHS का एग्जाम क्रैक किया है, ठीक है, मैंने एनडीए का एग्जाम क्रैक किया था, एनडीए मैंने ज्वाइन नहीं किया। फिर मैंने नीट की प्रिपरेशन की, मैंने नीट की प्रिपरेशन के साथ साथ बीएचयू के बीएससी एंट्रेंस के लिए भी दिया था, उसमें मेरी फिफ्थ रैंक आई थी। फिर मेरा नीट में सिलेक्शन हुआ 2020 में। नीट में सिलेक्शन लेने के बाद अभी भी मैं पढ़ाई कर रहा हूँ और साथ में मैं नीट पीजी की भी प्रिपरेशन कर रहा हूँ। तो एग्जाम्स जो है बेटा वो आपको जिंदगी भर देने हैं, एग्जाम्स आपको देते रहना है, आपकी पढ़ाई कभी खत्म नहीं होगी जब तक आप नहीं चाहोगे। जिस दिन आप बोल दोगे कि हाँ अब मुझे आगे नहीं पढ़ना, आपकी पढ़ाई उस दिन खत्म है। और जिस दिन आप बोलोगे कि नहीं अभी तो मेरी पढ़ाई खत्म ही नहीं हुई, तो आपकी पढ़ाई जिंदगी भर चलती रहेगी और आपको अलग अलग टाइम पे अलग अलग एग्जाम्स देते रहना पड़ेगा। और हर एग्जाम में बेटा, हर एग्जाम में अच्छा करने का सिर्फ एक ही तरीका है, रिविजन करते रहना, लगातार रिविजन करते रहना, ठीक है। तो ये है बेटा स्ट्रेटेजी, बहुत सिंपल है कि जो भी पीवाईक्यू है मैं उसको एक अलग से कॉपी में बना के मैं उसको लिखूंगा और याद करूंगा और ये श्योर मेक श्योर करूंगा कि वो क्वेश्चन फिर मेरा दोबारा गलती ना हो। मैं रीडिंग लगाऊंगा, थ्योरी की रीडिंग लगाऊंगा किससे, एनसीईआरटी से। मैं मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व करूंगा एनसीईआरटी से, ठीक है, मैथ्स में एनसीईआरटी के क्वेश्चन लगाने हैं। इसके अलावा मैथ्स में एक बुक आती है बेटा आर एस अग्रवाल, ठीक है, आर एस अग्रवाल, इस बुक से आप मैथ्स में ढेर सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हो। आर एस अग्रवाल में ढेर सारे एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं, आप उसको प्रैक्टिस कर सकते हो। बड़े बड़े क्वेश्चंस होते हैं, आप उसको भी प्रैक्टिस करो, आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे, ठीक है। आ, इसके अलावा पीआईक्यू की मुझे कॉपी बनानी है साइंस के लिए, सोशल साइंस के लिए मुझे एनसीईआरटी पढ़नी है, लेकिन सिर्फ सोशल साइंस में मुझे सिर्फ इंडियन हिस्ट्री और इंडियन ज्योग्राफी, इंडियन पॉलिटी, सिर्फ इंडिया से रिलेटेड मुझे कंटेंट पढ़ना है, इसीलिए syllabus जानना बेटा जरूरी है। हिंदी और इंग्लिश में ग्रामर पढ़ो, ग्रामर के रूल्स पढ़ो, प्रैक्टिस करो, ठीक है। तो ये है बेटा प्रिपरेशन की सिंपल सी स्ट्रेटजी, ठीक, कि किस तरह से प्रिपरेशन करना है, क्या क्या बेटा आपका syllabus है, कितना टाइम मिलेगा एग्जाम में। तो इसके लिए आपको 100 क्वेश्चन करने के लिए आपको 2 घंटे का बेटा टाइम मिलता है, ठीक है, 2 घंटे का टाइम मिलता है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर करना, कोई भी डाउट हो बेटा तो कमेंट बॉक्स में डाल देना, मैं रिप्लाई जरूर करूंगा। आपका कोई भी डाउट रहेगा कमेंट बॉक्स में तो मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो पढ़ते रहिए बच्चों, मिलेंगे अगले वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और पढ़ाई करते रहें। धन्यवाद।